हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bscbiowallah में। स्टूडेंट, आज हम इस लेक्चर में बॉटनी यानी कि फोर्थ सेमेस्टर बॉटनी की नेक्स्ट यूनिट यानी कि दूसरी यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं। प्रीवियस यूनिट मैंने आपको पढ़ा के अच्छे से समझाया, ठीक, यानी कि पहली यूनिट जो थी आपकी मैंने उसको मैंने एकदम अच्छे ढंग से बताया आपको, यानी कि इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंट के बारे में, जिसमें आपको सीरियल्स पढ़ना था, लेग्यूम, सॉरी सीरियल्स पढ़ना था, ठीक, ब्यूवरेज प्लांट्स के बारे में पढ़ने थे, उसके बाद आपको लेग्यूम्स के बारे में पढ़ना था। तो जो भी चीज़ें थी उसमें मैंने आपको अच्छे ढंग से पढ़ाया, ठीक। आज हम लोग नेक्स्ट यूनिट पे आए हैं जिसका नाम है botany of oil fibre timber और यील्डिंग प्लांट्स एंड डाई, ठीक। यानी कि आपके बॉटनी फोर्थ सेमेस्टर का जो सेकेंड यूनिट है उसका नाम है botany of oil fibre comma timber comma yielding plants of dye, ठीक। यानी कि इसमें आपको ऑयल यील्डिंग प्लांट के बारे में पढ़ना है, इट्स स्टार्च के बारे में पढ़ना है, ठीक। उसके बाद आपको शुगर के बारे में पढ़ना है, फाइबर के बारे में पढ़ना है, टिम्बर प्लांट के बारे में पढ़ना है, यानी कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है, ठीक। तो ये आपकी ये सेकेंड यूनिट होगी जिसमें सबसे पहले हम आपको ऑयल के बारे में बताएंगे कि ऑयल क्या होते हैं। उसके बाद हम आपको स्टार्च के बारे में जैसे जैसे चीज़ें आती आगे आएंगी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग वैसे वैसे आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक। तो सिलेबस में सबसे पहले आपको ऑयल के बारे में पढ़ना है कि ऑयल यील्डिंग प्लांट क्या है, ठीक। तो उसी चीज़ को आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि ऑयल क्या होता है, कौन-कौन से ऑयल यील्डिंग प्लांट यानी कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट हैं जो हमें ऑयल देते हैं, ठीक। तो इन्हीं सब के बारे में आज आपको जानना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं ऑयल यील्डिंग प्लांट के बारे में, ठीक। देखिए पहले बात ऑयल क्या होता है पहले ये समझ लीजिए, ठीक। ऑयल यील्डिंग प्लांट, हमको ऑयल प्लांट के बारे में पढ़ना है कि ऐसे कौन से प्लांट हैं जो हमें ऑयल देते हैं, ठीक। तो उससे पहले समझ लें कि ऑयल होता क्या है, ठीक। तो ऑयल क्या है, ये, ये एक केमिकल कंपाउंड है, ठीक। ये क्या है, ये केमिकली कंपाउंड है जो ट्राइग्लिसराइड का बना होता है, ठीक। कितने ग्लिसराइड का, ट्राइग्लिसराइड यानी कि तीन फैटी एसिड इसको मिल करके, तीन फैटी एसिड मिल करके ऑयल का निर्माण करते हैं। ये एक मोटी मोटी बात हो गई, ठीक। तो ऑयल क्या है, तो ऑयल एक ट्राइग्लिसराइड कंपाउंड है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स यानी कि बहुत जटिल है, जो कैसे होते हैं, जो फैटी एसिड के बने होते हैं, ठीक। ये बात हो गई ऑयल के बारे में। अब देखिए ऑयल के ओरिजिन के बेस पे, ऑयल के ओरिजिन के बेस पे कहने का मतलब ऑयल प्लांट से एराइज हुआ है कि ऑयल आपका एनिमल बॉडी से सिक्रेट किया गया है कि ऑयल आपका मिनरल्स है, उसके आधार पे on the basis of origin कि उसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है ऑयल की, उसके आधार पे ऑयल को तीन भागों में बांटा गया। पहला होता है vegetable oil, ठीक, vegetable oil यानी कि जो वनस्पतियों से प्रोड्यूस किया जाता है, निकाला जाता है, ठीक। दूसरा होता है एनिमल ऑयल, ठीक, जो एनिमल के फैट से सिंथेसिस किया जाता है उसको हम लोग एनिमल ऑयल कहते हैं। और एक होता है मिनरल्स ऑयल, ठीक, एक होते हैं आपके मिनरल्स ऑयल, ठीक। तो ये तीन प्रकार के ऑयल होते हैं। पहला मैंने आपको बताया vegetable oil, दूसरा एनिमल ऑयल, तीसरा मिनरल्स ऑयल। अब बात करते हैं vegetable oil. क्यों हम vegetable oil के बारे में पढ़ेंगे? क्योंकि जो आपका सिलेबस दिया है उसमें एडिबल ऑयल दिया है और एडिबल ऑयल दिया है और नॉन एडिबल ऑयल दिया है, ठीक। यानी कि एडिबल ऑयल को वहाँ पे Essential oil भी बोल दिया गया है, ठीक। यानी कि आपको Essential oil पढ़ना है और एडिबल ऑयल के बारे में पढ़ना है, ठीक। जो आपका सिलेबस दिया गया है उसमें आपको क्या दिया गया है, essential oil and edible oil, ठीक। यानी कि आपको कौन कौन सी ऑयल है जो इसेंशियल है, ठीक, और कौन से ऑयल है जो एडिबल है, जो हमारे लिए खाने के योग्य है, और कौन से नहीं है, उसके बारे में आपको भी जानना है, आपके सिलेबस में दिया गया है, ठीक। तो सिलेबस में क्या दिया गया आपके, एडिबल ऑयल और Essential oil, ठीक। तो मैंने बताया, आप सिलेबस भी देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है botany of oil, botany of oil, fibre, timber, yielding, starch and dye, ठीक। तो उसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, आपको पहले पढ़ना है ऑयल के बारे में, ठीक, यानी कि एडिबल ऑयल के बारे में पढ़ना है और नॉन Essential oil के बारे में। तो हम आपको एडिबल और Essential oil के बारे में बताएंगे। उसके बाद शुगर, स्टार्च, फाइबर, पेपर, ये सब चार सारी चीज़ें हैं वो आपको बताया जाएगा। अब बात करते हैं जो आपका प्लांट है, यील्डिंग प्लांट के बारे में पढ़ना होगा, तो हमको उसको उसके बारे में क्या-क्या चीज़ें जाननी होगी, तो उसका बॉटनिकल नेम जानना होगा कि जो प्लांट हम लोग पढ़ रहे हैं उसका बॉटनिकल नेम क्या है, फैमिली उसका पढ़ना होगा, और किस पार्ट का यूज होता है इकोनॉमिकली रूप से, कमर्शियल रूप से किस पार्ट का यूज होता है वो, और आपको यूजेज जानना है। यानी कि ये चार पांच पॉइंट आपको हर टॉपिक में देखने को मिलेगी, चाहे आप ऑयल पढ़ेंगे, चाहे आप शुगर पढ़ेंगे, चाहे स्टार्च पढ़ेंगे, चाहे टिम्बर प्लांट पढ़ेंगे, चाहे रबर पढ़ेंगे, जो भी पढ़ेंगे आपको वहाँ पे आपको ये चार पॉइंट देखने को मिलेगा।
बॉटनिकल नेम, फैमिली, कौन से पार्ट यूज होते हैं और उसका इकोनॉमिकल यूजेज। तो इतने सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो हम आपको सबसे पहले ऑयल के बारे में बताएंगे। अब चलिए चलते हैं अपने नोट्स के तरफ, ऑयल के बारे में समझते हैं कि ऑयल आगे क्या बताता है। ठीक, तो मैंने बताया था कि आपको vegetable oil के बारे में पढ़ना है। ठीक, vegetable oil में एसेंशियल और एडिबल ऑयल दोनों आ जाते हैं, इसलिए हम लोग ये जो क्लासिफिकेशन किया गया ओरिजिन के आधार पे vegetable oil, एनिमल ऑयल और मिनरल्स ऑयल। तो यहाँ पे सिर्फ हम लोग vegetable oil के बारे में समझेंगे। क्यों? क्योंकि इसी में आपका essential oil और एडिबल ऑयल आ जाएगा। ठीक, तो आगे आप देख सकते हैं कि जो आपका vegetable oil है ये कहाँ से प्राप्त किया जाता है। जो आपका vegetable oil होते हैं ये जिम्नोस्पर्म प्लांट से और एंजियोस्पर्म प्लांट से ऑब्टेन किया जाता है, उसके रूट से, उसके लीफ से, उसके बर्ड से, उसके फ्लावर से, यानी कि जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म प्लांट से प्राप्त किया जाता है। कौन-कौन से पार्ट से प्राप्त हो सकते हैं? स्टेम से, लीफ से, फ्लावर से, बड से और रूट से। ठीक, यानी कि ये एक प्लांट के इतने सारे पार्ट से प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए इसको हम लोग vegetable oil कहते हैं। क्यों? क्योंकि यह प्लांट के स्टेम से, रूट से, फ्लावर से, बड से, इन सभी चीज़ों से निकाला जा सकता है। ठीक, लीफ से निकाला जाता है, कुछ प्लांट होते हैं जिनका ऑयल लीफ से निकाला जाता है, कुछ स्टेम से, कुछ फ्लावर से, कुछ बर्ड से और कुछ रूट से। ठीक, और फ्रूट से भी निकाला जाता है ऑयल। ये सब सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे। तो ये इसलिए इसको क्या कहते हैं हम लोग? vegetable oil कहते हैं। ठीक, अब देखिए जो vegetable oil है, जो vegetable oil है उसको दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहला होता है essential oil, दूसरा होता है एडिबल ऑयल, जो आपके सिलेबस में दिया गया है। ठीक, जो आपके सिलेबस में चीज़ें दिया गया, यानी कि essential oil के बारे में आपको पढ़ना है, उसके बाद आपको एडिबल ऑयल के बारे में पढ़ना है। तो हीटिंग के बेस पे, हीटिंग के बेस के, हीट मतलब गर्म, हीटिंग के बेस पे नेचर ऑफ हीटिंग, हीट किस प्रकार से उसको किया जाता है उसके आधार पे vegetable oil को दो भागों में बांटा गया है। मैंने बताया आपको essential oil और एडिबल ऑयल, जो आपके सिलेबस में पूछा गया है और दिया गया है। Essential oil को हम लोग वोलाटाइल ऑयल भी बोलते हैं। ठीक, वोलाटाइल ऑयल भी बोलते हैं और एडिबल ऑयल को हम लोग नॉन वोलाटाइल ऑयल या फिर फैटी ऑयल या फिर फिक्स्ड ऑयल बोला जाता है। ठीक, तो ये मोटी मोटी बात रही कि जो आपका vegetable oil है उसमें Essential oil और वोलाटाइल Essential oil या फिर उसी को हम लोग वोलाटाइल ऑयल बोलते हैं। दूसरा है आपका एडिबल ऑयल जिसको हम लोग नॉन वोलाटाइल, फिक्स्ड ऑयल या फिर फैटी ऑयल के नाम से जानते हैं। ये एक मोटी मोटी कॉन्सेप्ट रही हमारी ऑयल के बारे में। अब आपको हम सिलेबस की तरफ ले चलते हैं जहाँ पे आपको Essential oil के बारे में जानना है। अगर हम आपको डायरेक्ट Essential oil के बारे में बता देते तो इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर ना हो पाती कि Essential oil आया कहाँ से, vegetable oil हम लोग जैसे जान लिए, उसके बाद ऑयल के बारे में जान लिए। तो एक कॉन्सेप्ट जब आपके माइंड में बन जाएगा तो आपको सारी चीज़ें ईजी लगने लगेगी। ठीक, अब देखिए Essential oil क्या होता है, अब उसके बारे में समझेंगे। ठीक, ध्यान से समझिएगा Essential oil क्या होता है। ठीक, तो देखिए जो Essential oil होते हैं, ठीक, ये हाइड्रोफोबिक इन नेचर के होते हैं। ठीक, यानी कि इसको जब हीट किया जाता है, ठीक, जब इसको हीट किया जाता है आपके Essential oil को, ठीक, तो देखिए जो आपका Essential oil होता है ये हाइड्रोफोबिक होते हैं। पहली बात ये समझ लीजिए, हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या हुआ, सॉरी हाइड्रोफोबिक, हाँ हाइड्रोफोबिक यानी कि ये वाटर हीटिंग होते हैं। ठीक, हाइड्रो का मतलब एच टू ओ को लेते हैं, जब इनको हीट किया जाता है तो उसको एच टू ओ का रिक्वायरमेंट होता है। ठीक, पहली बात ये समझ लीजिए, ये हाइड्रोफोबिक होते हैं। अब देखिए ये मैंने कहा कि ये Essential oil है तो ये स्टेम के जो आपका प्लांट होगा, प्लांट के डिफरेंट पार्ट से ऑब्टेन किया जाएगा, सिंथेसिस किया जाएगा ये आपका Essential oil. वो फ्लावर से ऑब्टेन भी किया जा सकता है, सिंथेसिस किया जा सकता है, बड से भी, स्टेम से भी, राइजोम से भी और रूट से भी। यानी कि इन सब चीज़ों से वो क्या किए जाते हैं, ऑब्टेन किए जाते हैं। लेकिन क्या चीज़ें होती हैं स्टेम, रूट, लीफ पे जिससे ऑयल का फॉर्मेशन होता है? तो जो आपका स्टेम हो गया, लीफ हो गया, रूट हो गया, राइजोम हो गया, इन सब में बेंजीन होते हैं। क्या होती है? बेंजीन डेरिवेटिव होते हैं, टर्पीन्स होते हैं, हाइड्रोकार्बन होते हैं। इन सब चीज़ों से मिलके बना होता है आपका एक प्लांट का पार्ट। ठीक, यानी कि उसमें टर्पीन्स होंगे, हाइड्रोकार्बन्स होंगे, डेरिवेटिव बेंजीन्स होंगे, यानी कि बहुत सारी चीज़ें उसमें उसमें प्रेजेंट होती है आपके फ्लावर में, आपके बर्ड में, आपके स्टेम में, आपके रूट में। तो उन सब चीज़ों को क्या किया जाता है, उन सब चीज़ों को हीट पे, ठीक, हाइड्रोफोबिक प्रोसेस के द्वारा, ठीक, हीट के द्वारा उसको लिक्विड फॉर्म में सिंथेसिस किया जाता है एरोमेटिक कंपाउंड को, यानी कि आपके रूट को, स्टेम को, लीफ को, उसको हीट किया जाता है। हीट करके, हीट करके उनसे क्या निकाला जाता है, ऑयल निकाला जाता है। ठीक, तो मैंने बताया कि एंजियोस्पर्मिक प्लांट से ऑयल निकाला जा, जा सकता है या फिर जिम्नोस्पर्मिक प्लांट से। ठीक, अब बात करते हैं कि जो आपका एंजियोस्पर्मिक और जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है, यानी कि पहले जिम्नोस्पर्मिक और एंजियोस्पर्मिक, एंजियोस्पर्मिक प्लांट से कौन कौन से, कौन कौन से ऑयल प्राप्त किए जाते हैं। ठीक, ये आपके Essential oil के बारे में है। ठीक, तो कौन कौन से ऐसे जिम्नोस्पर्म प्लांट है, ठीक, जिनसे, जिनसे क्या निकाला जाता है, essential oil obtain by gymnosperm. ठीक, मैंने बताया आपको जो आपके वेजिटेबल्स होते हैं उसमें बेंजीन्स डेरिवेटिव होते हैं, टर्पीन्स होते हैं, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ये सब चीज़ें उसमें प्रेजेंट होती है और इन्हीं सबसे क्या निकाला जाता है, ऑयल निकाला जाता है। तो कौन कौन से प्लांट हो सकते हैं इस जिम्नोस्पर्म में और कौन कौन से प्लांट हो सकते हैं आपके एंजियोस्पर्म में जिनसे ऑयल का फॉर्मेशन किया जाता है। ठीक, तो हम लोग पहले समझेंगे essential oil obtain by gymnospermic plant. अब जिम्नोस्पर्म के कौन कौन से प्लांट है, किनसे किनसे ऑब्टेन किया जाता है, उसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो पहला है आपका, यानी कि बहुत सारे प्लांट है जिससे ऑयल ऑब्टेन किया जाता है। पहला है आपका Cypress oil. ठीक, Cypress oil, इनसे क्या होता है, Cypress oil का फॉर्मेशन होता है। ये एक प्रकार का जिम्नोस्पर्म प्लांट है, जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। ठीक, इनसे क्या ऑब्टेन किया जाता है, ऑयल ऑब्टेन किया जाता है, जिसको हम लोग Cypress oil कहते हैं। ठीक, यानी कि ये साइप्रस जो एक ट्री होता है, साइप्रस ट्री जो जिम्नोस्पर्म में आता है, जिम्नोस्पर्म में क्या आता है, एक साइप्रस ट्री होता है। ठीक, क्या एक साइप्रस ट्री है जो साइप्रस स्पीसीज है, यानी कि साइप्रस स्पीसीज का एक प्लांट है साइप्रस, उसके, उसके निडिल से, उसके निडिल से यानी उसके पत्ती से, जब उसका यंग स्टेज में लीफ होता है वो तो निडिल शेप होता है, उसके निडिल शेप स्टेम से, उसके निडिल शेप लीफ से क्या किया जाता है, Cypress oil ऑब्टेन किया जाता है। ठीक, तो ये Cypress oil कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, यंग ट्विग, जो नवजात यानी कि नया ट्विग होता है, टहनी होती है स्टेम की। टहनी में क्या होता है, लीफ होती है जो निडल शेप की होती है। कौन से प्लांट के? साइप्रस प्लांट के, जो कौन से फैमिली से बिलोंग करता है, साइप्रस स्पीसीज से बिलोंग करता है, जिसको स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा, स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा उसे ऑब्टेन किया जाता है, प्राप्त किया जाता है। ठीक, तो आपको Cypress oil समझ में आया होगा कि ये जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है, साइप्रस का प्लांट है जो साइप्रस स्पीसीज से है, जिसको हम लोग उसके ट्विग, ट्विग मतलब टहनी में जो नीडल्स लगी होती है, लीव्स लगी होती है, उसको स्टीम डिस्टिलेशन के प्रोसेस द्वारा निकाला जाता है। ठीक, ये क्या होती है, ये जो आपके प्लांट होते हैं, स्टीम डिस्टिलेशन का मतलब क्या होगा, आसवन के विधि से द्वारा निकाला जाता है। इसको हीट करके, आसवन के द्वारा हीट करके उसे प्राप्त किया जाता है। ठीक, ये एंटीसेप्टिक होते हैं, ये जो ऑयल होते हैं ये एंटीसेप्टिक होते हैं, एंटीबैक्टीरियल होते हैं, ठीक, एंटी रूमेटिक होते हैं। ये सब प्रॉपर्टी जिसमें प्रेजेंट होती हैं। ठीक, जो क्या करती हैं, जो एंटीसेप्टिक है, एंटीबैक्टीरियल और एंटी एरोमेटिक है। ठीक, ये सब प्रॉपर्टी जिसमें प्रेजेंट होती है, जिसका उपयोग हम लोग, ये इसका उपयोग हम लोग हीलिंग ऑफ वुंड यानी कि घाव को भरने में, अगर आपके पैर में, हाथ में कहीं चोट लगा है, घाव हुआ है, वुंड हुआ है, उसके हीलिंग में, घाव को भरने के हीलिंग में उसका उपयोग किया जाता है। यानी कि आप चोट पे, घाव के चोट पे आप Cypress oil यूज कर सकते हैं। ठीक, अगर आपको कहीं इन्फेक्शन हो गया है, मसल्स पुल हो गए हैं, ठीक, ये सब क्या होते हैं, इनका उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग ब्लड क्लॉटिंग में भी किया जाता है, यानी कि आपका अगर ब्लड क्लॉट नहीं कर रहा है, कहीं आपको चोट लग गया, ब्लड क्लॉट नहीं कर रहा है, तो उस कटे हुए स्थान पे भी आप इसका आप उपयोग कर सकते हैं। ठीक, तो ये रहा आपका Cypress oil के बारे में जो मैंने आपको बताया। दूसरा है आपका cedar oil. ठीक, cedar oil, cedar wood oil. ठीक, ये सिडार के प्लांट से ऑब्टेन किया जाता है, यानी कि ये जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। जिम्नोस्पर्मिक कौन सा प्लांट है, सिडार का प्लांट। ठीक, जिसका बॉटनिकल नेम जूनिपेरस वर्जीनिया है। ठीक, जूनिपेरस वर्जीनिया है। ये इसके वुड से निकाला जाता है, सिडार के वुड से, उसकी लकड़ी से, उसकी वुड से निकाला जाता है। ठीक, यानी कि उसके वुड को छोटे-छोटे पार्टों में काट देते हैं, फिर उसको स्टीम डिस्टिलेशन यानी कि आसवन विधि के द्वारा हीट करके उससे क्या करते हैं हम लोग ऑयल को निकाल लेते हैं सिडार के प्लांट से। ठीक, तो स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा इसको निकाला जाता है।
तो ये जो ऑयल है इस सिडार का, इसका उपयोग क्या होता है? तो ये इम्प्रूव करता है स्किन ग्रोथ को। ये आपके स्किन के स्किन के ग्रोथ को, हेयर की ग्रोथ को बढ़ाता है, ठीक। यानी कि स्किन को और चमकीला करता है और क्लियर करता है, साफ करता है और आपके हेयर के ग्रोथ में काफ़ी हेल्प करता है, ठीक। ये एंटी, इसमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होती है, यानी कि ये फंगल पार्ट से अगर कोई आपके इन्फेक्शन हो रहा है फंगल से, तो उसके लिए ये प्रोटेक्ट करता है आपके, यानी कि कह सकते हैं आपके घाव को भरने के रूप में उपयोग किया जाता है। तीसरा है आपका एबीज या फिर fir oil, ठीक। तो एबीज या फिर fir oil, एबीज का प्लांट होता है जो कैसे है, ये जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है, एबीज है, ठीक। जिसके निडिल से, जिसके निडिल से स्टीम डिस्टिलेशन के द्वारा एबीज या फिर fir oil प्राप्त किया जाता है, ठीक। यानी कि एबीज क्या है, फिर, फिर एक क्या है, एक प्लांट है, ठीक। उस प्लांट के निडिल से यानी उसके पत्ती से, उसके पत्ती को स्टीम डिस्टिलेशन द्वारा यानी कि उसको आसवन विधि द्वारा हीट किया जाता है उसके पत्ती को, जिससे ऑयल का फॉर्मेशन होता है, ठीक। इसका उपयोग हम लोग, ठीक, श्योर ट्रूथ रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन में लेते हैं, यानी कि गले की खराश में, ठीक, उसके खराश में रिस्पायरेटरी के सिस्टम में, आर्थराइटिस में, मस्कुलर पेन में, आपके मसल्स में पेन हो रही है, आर्थराइटिस में कोई प्रॉब्लम है तो उनके उपयोग में यानी कि उसके इन्फेक्शन में इस चीज़ का उपयोग करते हैं। और इसका उपयोग हम लोग कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाने में, परफ्यूम बनाने में, ये सब ऑयल का उपयोग करते हैं, fir oil और एबीज का ऑयल, यानी कि परफ्यूम और आपके कॉस्मेटिक प्रोडक्ट जो होते हैं, ठीक, सौंदर्य प्रोडक्ट, उसमें एबीज या fir oil का प्रयोग किया जाता है। दूसरा है आपका Juniper oil. Juniper oil जो क्या है, यह भी ये एक इंजियो सॉरी जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। इसको भी जूनिपेरस कॉम्युनिस, जूनिपेरस कॉम्युनिस के एक प्लांट है, ठीक, उससे इसको ऑब्टेन किया जाता है स्टीम डिस्टिलेशन द्वारा, यानी कि इसको हीट करके प्राप्त किया जाता है, ठीक। जिसका उपयोग हम लोग इम्यूनिटी सिस्टम को, इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग करने के लिए लिया जाता है, ठीक। तो ये Juniper oil हो गया।
चौ पांचवा है आपका pine oil. Pine oil क्या है? ये पाइनस के प्लांट। आप लोग जिम्नोस्पर्म पढ़े होंगे जब थर्ड सेमेस्टर में, तो पाइनस पढ़े होंगे। तो पाइनस के निडल से, उसके लीफ के निडल से, ठीक, उसके निडल से स्टीम डिस्टिलेशन के द्वारा, स्टीम डिस्टिलेशन के द्वारा ऑयल, pine oil को ऑब्टेन किया जाता है, ठीक। जो क्या उपयोग, जिसका उपयोग हम लोग बॉडी के पेन में, अगर आपके बॉडी में पेन है तो उसके, अगर आप बॉडी में कहीं आपके पेन है तो वहाँ पे अगर आप इस ऑयल को लगाते हैं तो उसके पेन में आपको रिफिल मिलता है, आराम मिलता है, ठीक। और ये आपको रिड्यूस करता है आपके तनाव को, स्ट्रेस को, ठीक, आपके तनाव को, थकाव को, स्ट्रेस को ये दूर करता है। अब दूसरा आता है कि कौन कौन essential oil obtain by angiospermic plant. अब ऐसे कौन कौन से प्लांट है जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट से ऑयल उपयोग निकाले जाते हैं, उसके बारे में हम लोग समझते हैं, ठीक। तो कौन कौन से ऐसे ऑयल है? तो पहला बहुत सारे प्लांट है, इसमें सबसे पहले हम लोग समझेंगे कॉर्डमॉम ऑयल। कॉर्डमॉम ऑयल जब आपको हम लोग स्पाइस पढ़ाए होंगे फर्स्ट क्लास में, यानी कि पहले यूनिट में, पहले यूनिट में मैंने आपको स्पाइस के बारे में पढ़ा था कॉर्डमान। कॉर्डमान मतलब होता है छोटी इलायची, ठीक। तो ये छोटी इलायची से कॉर्डमम ऑयल का सिक्रेशन किया जाता है, ये एक प्रकार का एंजियोस्पर्मिक प्लांट है। तो छोटी इलायची से, जिसको हम लोग इलिटोरिया कॉर्डमम कहते हैं, इसके सीड से, छोटी इलायची के सीड से स्टीम डिस्टिलेशन के प्रोसेस द्वारा कॉर्डमम का ऑयल निकाला जाता है, ठीक। यानी कि छोटी इलायची का ऑयल कैसे निकाला जाता है? स्टीम डिस्टिलेशन के द्वारा उसके सीड से निकाला जाता है, ठीक। जिसमें क्या होता है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है और यानी कि ये जो है कि एंटी बैक्टीरिया के प्रति रेजिस्टेंट का काम करती है और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव्ड करती है, बढ़ाती है, ठीक। अगला है आपका जिंगर ऑयल, ठीक। जिंगर ऑयल ये कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है? तो ये जिंगर ऑफिसिनेल से, ठीक, जिंगिबर ऑफिनेल से, ठीक। ये एक प्रकार का क्या है? ये एक प्रकार का आपका ये एंजियोस्पर्मिक प्लांट है जो राइजोम से, इसके रूट के जस्ट ऊपर के पार्ट से निकाला जाता है, ठीक। कौन सा प्लांट है? जिंगिबर, ठीक, ठीक, जिंगीर है, जिसका बॉटनिकल नेम जिंगिबर ऑफिसिनेल्स है, जिसका उपयोग मतलब इसका ऑयल स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा निकाला जाता है, जिसमें एंटी बैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक जो बैक्टीरिया के लड़ने के लिए उपयोगी हो, यानी कि बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करता है। और, और ये क्या होते हैं, ये स्टमक प्रॉब्लम को, आपके डाइजेशन सिस्टम के प्रॉब्लम के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी कि उससे आपको, अगर आपको आपके डाइजेशन सिस्टम में, स्टमक सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है तो वहाँ पे भी आपको हेल्प करता है, ठीक। दूसरा आता है आपका रोज़ ऑयल। तो रोज़ ऑयल ये आपके रोज़ा डिस्टिमिका यानी कि प्लांट है, रोज़ का गुलाब का प्लांट है, उससे ये प्राप्त किया जाता है, उसके फ्लावर से प्राप्त किया जाता है, यानी कि रोज़ के गुलाब के फ्लावर से एक ऑयल निकाला जाता है, यानी कि रोज़ ऑयल किस प्रोसेस से, स्टीम डिस्टिलेशन के प्रोसेस से निकाला जाता है जाता है, ठीक। जो क्या होते हैं, एंटीसेप्टिक होते हैं और आपके नर्वस सिस्टम के नर्वस प्रॉब्लम को, अगर आपके नर्वस प्रॉब्लम में कोई नर्वस में कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए उपयोग किया जाता है, ठीक। और ये आपके बॉडी को स्टिमुलेट करता है, स्टिमुलेट करता है और आपके हार्मोन लेवल को बैलेंस करता है, आपके हार्मोन लेवल को बैलेंस करता है। उसके बाद आता है क्लोन ऑयल यानी कि लौंग का तेल, ठीक। क्लोन मैंने आपको स्पाइस में पढ़ाया होगा, क्लोन या फिर आप कह सकते हैं कि लौंग, ठीक। क्लोन को हम लोग लौंग भी बोलते हैं। तो इसके फ्रूट से, इसके फ्रूट में जो बड होते हैं, ठीक, उससे क्लोन का ऑयल निकाला जा सकता है, जिसका बॉटनिकल नेम साइजियम एरोमेटिकम होता है, ठीक, साइजियम एरोमेटिकम होता है। ये उसके क्लोम के यानी कि लौंग के फ्रूट से निकाला जाता है स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसेस के द्वारा, ठीक। ये क्या करता है, ये इम्प्रूव करता है आपके मेमोरी सिस्टम को, ये आपके मेमोरी सिस्टम को इम्प्रूव करता है, ठीक। और साथ ही साथ ये क्या करते हैं, ये एंटीबायोटिक होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, यानी कि इसमें बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता होती है। क्यों? क्योंकि इसका उपयोग हम लोग टूथ पेन में करते हैं। यदि आपके दांतों में दर्द होता है, दांत में दर्द है या फिर आपके दांत में कोई इन्फेक्शन हो गया है जिसके कारण उस क्या हो रहे हैं, नष्ट हो रहे हैं, डिस्ट्रॉय होते जा रहे हैं, तो और आपको पेन होता है, दर्द होता है, तो वहाँ पे क्लोन का यानी कि हम लोग गाँव में क्या होता है कि एक ऑयल होता है, यानी कि क्लोन का ऑयल मार्केट में भी और जो है कि आपके अच्छे अच्छे डॉक्टर भी बोलते हैं कि अगर आपके पेन हो रहा है दांतों में, अगर आपको लग रहा है कि कोई बैक्टीरिया वहाँ पे कोई है वहाँ पे जिसके कारण वहाँ पे पेन हो रहा है, तो आपको लौंग के ऑयल आप वहाँ पे लगाते हैं तो आपको रिलीफ मिलता है, आराम मिलता है, ठीक। यानी कि टूथ के प्रॉब्लम में, दांत के दर्द में, आप कह सकते हैं दांतों के दर्द के लिए क्लोन ऑयल का उपयोग किया जाता है, ठीक।
अगला आता है आपका, आगे समझते हैं कौन सा ऑयल है, जैस्मीन ऑयल। ठीक, जैस्मीन ऑयल होता है यानी कि ये जैस्मीन का प्लांट है, जैस्मम ग्रैंडिफ्लोरम। ठीक, जैस्मम इसके नीचे अंडरलाइन कर लीजिएगा, ग्रैंडिफ्लोरम। ठीक, तो इसका उपयोग हम लोग इसके फ्लावर से, जैस्मीन के फ्लावर से ऑयल निकाला जाता है, जिसका उपयोग हम लोग ठीक एंटी डिप्रेसेंट के रूप में करते हैं। ठीक, अगला है आपका सैंडल वुड ऑयल। ठीक, सैंडल वुड ऑयल, ठीक, यानी कि ये सेंटम, सेंट एलम एल्बम, ये स्पीसीज है आपके सेंटम ऑयल का। इसके वुड से सेंटम, ठीक, सेंटालम एल्बम, ठीक, एल्बम के ऑयल्स के यानी कि इस प्लांट के वुड से स्टीम डिस्टिलेशन, इसके लकड़ी के स्टीम डिस्टिलेशन के द्वारा एंटीसेप्टिक और एंटी डिप्रेसेंट के द्वारा इसका ऑयल हम लोग निकालते हैं, जिसका उपयोग कार्डियोवैस्कुलर के रूप में, कार्डियोवैस्कुलर के रूप में यानी कि कार्डियोवैस्कुलर के प्रॉब्लम में इसका उपयोग किया जाता है। अगला आता है आपका लास्ट कौन सा है आपका, तो वेरिटिवर, ठीक, वेटिवर ऑयल, जिसको हम लोग खसखस ऑयल के नाम से भी जानते हैं, खसखस ऑयल या फिर वेटिवर ऑयल। ये भी आपका एंजियोस्पर्मिक है, जो रूट से, जो रूट से वेटिवर के, वेटिवर स्पीसीज होती है, प्लांट के वेटिवर एक स्पीसीज है, वेटिवेरिया, वेटिवेरिया एक स्पीसीज है, उसके वेटिवर प्लांट से ये ऑयल निकाला जाता है, जिसको हम लोग खसखस बोलते हैं। यह उपयोग आपके इम्यून सिस्टम को स्टिमुलेट करता है, एंटीसेप्टिक होता है और आपके स्किन के करेक्टर को इम्प्रूव करने का काम करता है, यानी कि इसका उपयोग हम लोग स्किन में भी करते हैं। तो ये बातें रही आपके Essential oil के बारे में। अगले लेक्चर में मैं आपको फिक्स्ड ऑयल के बारे में बताऊंगा कि फिक्स्ड ऑयल क्या होता है या फिर एडिबल ऑयल क्या होते हैं। ठीक, तो ये ऑयल जो आपके थे ये Essential oil थे। ठीक, अब आगे हम लोग आपको फिक्स्ड ऑयल के बारे में बताएंगे, फिक्स्ड ऑयल क्या होता है। ठीक, उसके बाद हम आपको एडिबल ऑयल कौन से होते हैं, कौन नॉन एडिबल ऑयल है, उसके प्लांट के बारे में, एक एक प्लांट के बारे में बताएंगे। कुछ एडिबल प्लांट के बारे में बताएंगे, कुछ नॉन एडिबल प्लांट के बारे में बताएंगे। तो पहले हम आपको कल फिक्स्ड ऑयल के बारे में बताएंगे, फिर एडिबल ऑयल प्लांट के बारे में बताएंगे, फिर नॉन एडिबल ऑयल प्लांट के बारे में बताया जाएगा। तो यहाँ तक अगर बातें समझ में आई होगी तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर चैनल पर नए हो, और अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर कर दीजिए।
ठीक, तो मैंने आज आपको क्या बताया, ऑयल के बारे में बताया, ऑयल यील्डिंग प्लांट के बारे में, vegetable oil के बारे में बताया, कौन से कौन से Essential oil है और कौन कौन से ऐसे ऑयल है जो आपके जिम्नोस्पर्म प्लांट से निकाला जाता है। जैसे आपका मैंने बताया cypress oil, cedar wood oil, abis oil, juniper oil, pine oil, और कौन कौन से ऐसे प्लांट है जो आपके एंजियोस्पर्म प्लांट से निकाला जाता है, जैसे कार्डमम यानी कि छोटी इलायची, ginger oil, rose oil, clove oil यानी कि लौंग का ऑयल, ठीक, जैस्मीन का तेल, जैस्मीन ऑयल बोल सकते हैं आप लोग, सैंडवुड ऑयल और वेटिवर ऑयल जिसको हम लोग खसखस ऑयल का नाम देते हैं। ठीक, इसका नाम ही है खसखस। ठीक, खसखस इसका हिंदी नाम है, सैंडल का भी हिंदी नाम है सैंडल वुड ऑयल, तो इसके इसी नाम से ही इसको जाना जाता है। ठीक, तो फिक्स्ड ऑयल और एडिबल ऑयल के बारे में हम आपको कल अच्छे से बताएंगे। चलिए मिलते हैं। अगर हाँ, और आपका जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो चुका है। इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो चुका है, जिस जो लगभग 24 पेज का है। ठीक, जिसमें मैंने आपको स्टार्च, फाइबर और कह सकते हैं आपकी ऑयल और शुगर, इन सब के बारे में नोट करके आपका पीडीएफ आपके चैनल पे अपलोड कर दिया है। तो आप जा करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने नोट्स को बना सकते हैं। ठीक, तो अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पे है। अगर आपको लिंक नहीं मिल पा रहा है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर 9598, ठीक, three zero nine five nine eight three zero eight zero पे और four eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू जैसे ही मैसेज करेंगे तो आपको एक रिटर्न मैसेज मिलेगा, जिस पे आप वहाँ पे लिखा होगा टेलीग्राम लिंक, उसको टच करके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में एडिबल ऑयल के साथ, यानी कि फिक्स्ड ऑयल के साथ, जिसको हम लोग नॉन वोलाटाइल ऑयल भी बोलते हैं। ठीक, चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में फिक्स्ड ऑयल के साथ।